हाय, सत श्री अकाल, नमस्कार, this is your host and mentor Prem, welcome back to educational hikes. क्या हाल चाल है मेरे दोस्त? अच्छे होगे, पढ़ाई लिखाई भी कर रहे होगे, बट जैसा आप देख सकते हो अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, आज की इस वीडियो में हम लेटर राइटिंग पढ़ने वाले हैं और लेटर राइटिंग का एक बहुत ही भारी डिमांडेड टॉपिक जिसको हम प्यार से कंप्लेन लेटर्स कहते हैं। वैसे मैंने लेटर टू एडिटर आपको पढ़ा दिया है, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर वीडियो मिल जाएगी, जाकर देख लेना। ये है कंप्लेन लेटर और आज के इस वीडियो में कंप्लेन लेटर का एबीसीडी से लेकर जेड तक सिखाऊंगा। इस वीडियो के बाद अगर आप Class 9th में हो, आप Class 10th में हो, 2023 और 24 में आप बोर्ड एग्जाम देने वाले हो, तो दोबारा किसी भी वीडियो से, किसी भी बुक से कंप्लेन लेटर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मेरा प्रॉमिस है तुमसे। अब मैं ये ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि चलो दिखा देता हूं तुम्हें। ये है 2018, 2019 और 2021 के ऑफिशियल सीबीएसई सैंपल पेपर का स्क्रीनशॉट, जहां पर आप देख सकते हो राइटिंग सेक्शन में एक ही तरीके का क्वेश्चन पूछा है, लेटर ऑफ कंप्लेन। ये सभी लेटर ऑफ कंप्लेन है। तो भाई जब इतनी बार रिपीटेडली सीबीएसई ने लेटर ऑफ कंप्लेन पूछा है तो पढ़ना तो बनता है, और पढ़ना बनता है इसलिए educational Hix के द्वारा डिकोड करना भी बनता है। हमने आपके लिए दुनिया भर के सभी कंप्लेन लेटर्स में से 8 टॉपिक्स ढूंढ कर लेकर आए हैं। इन्हीं 8 टॉपिक्स में से सीबीएसई आपसे बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछती है। अगर आपने इन 8 टॉपिक्स को कंप्लेन लेटर में लिखना सीख लिया ना, तो कंप्लेन लेटर यूं चुटकियों में कर ले जाओगे मेरे दोस्त। इन आठों टॉपिक्स को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक को हम कहते हैं पर्सनल कंप्लेन लेटर और एक को कहते हैं हम public complaint letter. Personal complaint letter जहां पर आपने पर्सनली कुछ मंगाया हो, कोई सामान मंगाया हो और आपको पर्सनली कंप्लेन करना हो, हो सकता है आपका सामान गलत रिसीव हो गया हो, गलत एड्रेस पे रिसीव हो गया हो, इसको हम पर्सनल कंप्लेन लेटर कहते हैं। पब्लिक कंप्लेन लेटर वो होता है जहां पर आप केवल अपने लिए कंप्लेन नहीं करते बल्कि पूरे पब्लिक के लिए कंप्लेन करते हो, पूरी सोसाइटी के लिए कंप्लेन करते हो। अब आपको भले यहां ना समझ में आ रहा हो, लेकिन एक एक करके पढ़ते हैं कि ये कौन-कौन से 8 टॉपिक्स हैं जहां से हमें लेटर पूछा जा सकता है। सबसे पहले इनकम्प्लीट और डिफेक्टेड ऑर्डर रिसीव्ड। कभी-कभी आपको क्वेश्चन दे देगा कि भाई राइट अ कंप्लेन लेटर कि आपने कोई ऑर्डर दिया है, आपने कोई ऑर्डर सामान किसी दुकानदार से, अ, खरीदा है, लेकिन वो जो ऑर्डर आपको मिला है वो अधूरा है, पूरा नहीं है। या हो सकता है जो सामान आपने मंगाया हो वो डिफेक्टेड हालत में आपको मिला हो, तो इसके लिए आपको कंप्लेन लेटर लिखने के लिए आ सकता है। कभी-कभी कंप्लेन लेटर लिखने के लिए आता है कि जो सामान आपने मंगाया है उस सामान की जगह टोटली डिफरेंट सामान आपको मिल गया है, तो इसके लिए भी हम दुकानदार को कंप्लेन लेटर लिखते हैं। कभी-कभी goods are delivered to wrong address, आपको कंप्लेन लेटर लिखना होता है कि भाई जो सामान आपने मंगाया था वो गलत एड्रेस पर डिलीवर हो गया है, तो इसके लिए भी हम कंप्लेन लेटर लिखते हैं दुकानदार को। और कभी-कभी unusual delay in receiving orders, हो सकता है आपने सामान मंगाया हो और उस सामान का जो ऑर्डर है वो आने में देरी हो रही हो, तो इसके लिए भी आप कंप्लेन लेटर लिखते हो। तो इन चार तरीके के लेटर्स को लिखने का एक ही फॉर्मेट है, फॉर्मेट वन। अब ये क्या फॉर्मेट है ये मैं आपको आगे दिखाता हूं। अब नीचे के चार तरीके के लेटर्स को लिखने का एक और फॉर्मेट है जिसको हम फॉर्मेट टू कहते हैं। आप इन दोनों फॉर्मेट को याद करके सभी कंप्लेन लेटर्स आसानी से कर सकते हो। मैं आपको करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकली मेरे दोस्त। तो कैसे करोगे भाई? सबसे पहले चलते हैं पर्सनल कंप्लेन लेटर की तरफ। अब चूंकि आपको पता है कि पर्सनल कंप्लेन हो चाहे पब्लिक कंप्लेन हो, जितने भी कंप्लेन लेटर्स होते हैं ये एक तरीके के फॉर्मल लेटर में आते हैं। बिल्कुल आते हैं, फॉर्मल लेटर में ही तो आते हैं ना मेरे दोस्त। तो फॉर्मल लेटर का ही हम फॉर्मेट अपनाएंगे। क्या फॉर्मेट होता है? सबसे पहले शुरुआत की तीन लाइन में हम सेंडर्स एड्रेस लिखते हैं, मतलब लेटर को भेज कौन रहा है, सेंडर्स एड्रेस, ठीक है। लेटर को कौन भेज रहा है, अब ये वाला एड्रेस या तो क्वेश्चन में दिया गया रहता है या तो आप अपने एग्जामिनेशन हॉल का एड्रेस लिखते हो। अगर आपके क्वेश्चन में कोई एड्रेस नहीं दिया गया है भेजने वाले का, तो आप अपना एड्रेस लिखोगे, आप उस एग्जाम हॉल का एड्रेस लिखोगे जहां से आप एग्जाम दे रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत में आप बिल्डिंग नेम लिखोगे, जैसे 69A लिख दिया मैंने। फिर एरिया नाम लिखोगे, एरिया नाम कुछ भी हो सकता है, ठीक है। फिर सिटी का नाम लिखोगे, मतलब एड्रेस कैसे लिखा जाता है, छोटे से बड़े की ओर, ठीक है, समझ में आ रहा है। अच्छा, तो अब हमने सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस लिख लिया। अब एक लाइन हम छोड़ेंगे, इसके बाद हम लिखेंगे डेट। जैसे कल का डेट था 21 अक्टूबर 2023, तो मैंने ये डेट लिख दिया। अब इसके बाद ये नीचे की तीन लाइन में आप सेंडर्स एड्रेस नहीं, ये गलती से लिखा गया है, रिसीवर्स एड्रेस लिखोगे। क्या लिखोगे भाई? आप किसको लेटर लिख रहे हो उसका एड्रेस, और ये वाला एड्रेस आपको क्वेश्चन में दिया गया रहता है, ठीक है। तो अभी तक हमने सेंडर्स एड्रेस, डेट और रिसीवर्स एड्रेस, ये तीनों बिल्कुल आराम से लिख दिया है। किसी भी कंप्लेन लेटर में अगर कोई पर्सनल कंप्लेन लेटर है, पर्सनल कंप्लेन लेटर किन किन टॉपिक्स से आते हैं वो मैंने आपको बता दिया है, यहां पर आप पढ़ सकते हो, ये आप पूरा पढ़ सकते हो कि पर्सनल कंप्लेन लेटर किन किन टॉपिक से आता है। अगर इन टॉपिक्स पर क्वेश्चंस आते हैं तो आप बिल्कुल ऐसे ही करोगे जैसा मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो पहले आपने सेंडर्स एड्रेस लिख दिया, डेट लिख दिया, रिसीवर्स एड्रेस लिख दिया। अब आप लिखोगे सब्जेक्ट, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और बहुत लोग ये गलती कर देते हैं ना यार, सब्जेक्ट को वो दो लाइन में लिखते हैं, दो से तीन लाइन में लिख देते हैं सब्जेक्ट को, जो कि टोटली गलत है। सब्जेक्ट ज्यादा से ज्यादा चार या पांच वर्ड्स में लिखा जाता है ताकि हमें इस सब्जेक्ट को पढ़कर पता चले कि लेटर में क्या लिखा गया है। ठीक है, तो आप सब्जेक्ट कैसे लिखोगे? आप दो वर्ड शुरुआत का हर लेटर में सेम रहेगा, कंप्लेनिंग अबाउट। अब क्या कंप्लेन कर रहे हो वो टॉपिक आप यहां पर लिख दोगे, अगले दो तीन शब्द जो बचे हुए हैं आप वहां पर टॉपिक लिख दोगे। ठीक है, तो सब्जेक्ट भी हमने लिख दिया। अब मैं आपको आगे करके दिखाऊंगा कि जैसे हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद क्या, उसके बाद हम सैल्यूटेशन लिखते हैं, सर मैम। अब उसके बाद लेटर लिखना स्टार्ट करते हैं। मैंने स्टार्ट किया है I am से, मेरा नाम। अब क्या नाम है आपका यहां पर आप लिखोगे, हो सकता है क्वेश्चन में वो नाम दिया गया हो, वही नाम आपको यहां पर उतारना होगा। ठीक है, तो I am this. अब उसके बाद ये वाली लाइन भी बिल्कुल सेम रहेगी कि I have recently placed an order of. अब देखो किस चीज का ऑर्डर आपने प्लेस किया है, उस सामान का नाम लिखोगे। From your online offline store on dated. अब किस डेट को आपने ऑर्डर किया है वो डेट भी लिखोगे। विद ऑर्डर नंबर, अब आपका जो बिल है या ऑर्डर नंबर है वो ऑर्डर नंबर यहां पर लिखोगे। अगर आपके क्वेश्चन में ऑर्डर नंबर नहीं दिया तो आप कोई भी नंबर लिख सकते हो, zero zero one two three, any number आप लिख सकते हो। ठीक है, तो जो पहला पैराग्राफ है क्या आप इसको लिख लोगे? बहुत ही आसान है, याद कर लो। I am, आपको यहां पर अपना नाम लिखना है। उसके बाद ये लाइन भी सेम रहेगी कि I have recently placed an order of, किस चीज का ऑर्डर आपने प्लेस किया है उस सामान का नाम लिख दो। From your online offline store on dated, अब देखो किस डेट को आपने खरीदा है उस डेट को लिख दो, यहां पर वो डेट लिख दो। विद ऑर्डर नंबर, अब आपको लग रहा होगा कि वी आई डी ई, ऐसा तो कोई शब्द ही नहीं होता है, विथ होता है, ऐसा होता है ना, बिल्कुल नहीं। विड का मतलब क्या होता है कि आगे दिया गया, विड का मतलब होता है आगे दिया गया, तो विड जहां हमने लिख दिया उसके आगे हमने लिखा है ऑर्डर नंबर। ठीक है, तो I hope आप पहला पैराग्राफ बहुत ही आसानी से कर लोगे, कर लोगे ना। अच्छा, अब बीच वाले पैराग्राफ में आते हैं जहां पर हमें मेन सोचकर लिखना होता है। क्या लिखोगे बीच वाले पैराग्राफ में? आप लिखोगे कि I am regret to inform you that, मुझे बहुत दुखी हो रही है आपको ये बताते हुए, क्या बताते हुए, explain what is wrong with the product. अब आप कंप्लेन कर रहे हो तो कुछ ना कुछ तो गलती होगी आपके प्रोडक्ट में। जो प्रोडक्ट आपको मिला है हो सकता है उसमें कोई खराबी हो, हो सकता है वो पुराना प्रोडक्ट हो, तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको होगा ना, तो उस प्रॉब्लम को आपको एक्सप्लेन करना है इस चार लाइन में, एक दो तीन चार, कम से कम चार लाइन लिखने की कोशिश करो। अगर आपको अपनी समस्या एक्सप्लेन करनी है ना तो वो कैसे करोगे आप? शुरुआत करोगे I am regret to inform you that, मुझे बहुत दुख हो रहा है ये बताते हुए। क्या बताते हुए दुख हो रहा है कि अब आपका जो सामान है उस सामान को यूज करने में आपको क्या दिक्कत हो रही है, बस यही चीज आप चार लाइन में लिखोगे। Explain what is wrong with the product. I hope आपको ये भी लिखना आ गया होगा। देखो यार क्या लिखोगे अंदर या आगे वाले एग्जाम्पल में मैं आपको बताता हूं, ठीक है। अब आखिरी की दो लाइन, आखिरी की दो लाइन में क्या लिखोगे, आप लिखोगे you are therefore requested to, आपसे इसलिए विनती है कि क्या विनती है, explain how you like to solve the problem. अब आगे आप इनसे रिक्वेस्ट करो कि भाई मेरा जो सामान है वो डिफेक्टेड मुझे रिसीव हुआ है, इसलिए मैं रिप्लेस करवाना चाहता हूं या रिपेयर करवाना चाहता हूं। आप अपने इस समस्या का क्या सलूशन चाहते हो, इसको आखिरी की दो लाइन में आप लिखोगे, ठीक है। अब इतना लिखते ही एक आखिरी लाइन हमें लिखना है जो हर कंप्लेन लेटर में होता है, चाहे वो पब्लिक कंप्लेन हो चाहे वो पर्सनल कंप्लेन हो। क्या होता है, an early and appropriate action will be highly appreciated. उसके बाद हम लिखेंगे thank you yours faithfully Prem Pandey. तो देखा कितना आसान था, हमें बस कुछ चीजें याद करके, केवल हम बस इन लाइंस को याद कर लेना तो किसी भी तरीके का कंप्लेन लेटर हमारे एग्जाम में आए हम चुटकियों में कर लेंगे मेरे दोस्त। तो एग्जाम्पल देखना तो बनता है, है ना। चलो कुछ पढ़ते हैं। क्वेश्चन है एक आपके सामने कि एज मिस्टर प्रणय, आपका नाम दे दिया है कि आप कौन हो, आप मिस्टर प्रणय हो। Write a complaint letter to the customer care manager of B two diabetes care New Delhi. आपको बताया गया कि आप प्रणय हो, आपको एक कंप्लेन लेटर लिखना है बी टू डायबिटीज केयर पर, वहां के मैनेजर को आपको एक कंप्लेन लेटर लिखना है। क्या कंप्लेन करना है कि आपको जो ग्लूकोमीटर मिला है, जो आपने ग्लूकोज नापने वाली मशीन मंगाई है, वो डैमेज्ड कंडीशन में है, ठीक है। अब उनसे आप ये भी बोलो कि रिप्लेस कर दो या raise a complaint to replace with no extra cost, ठीक है। आप उनसे कहो कि रिप्लेस करिए और रिप्लेस करने में आपको हम एक भी पैसा नहीं देंगे क्योंकि ये सामान मैंने अभी नया नया खरीदा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, आपको कंप्लेन करना है डैमेज्ड ग्लूकोमीटर को लेकर। अब देखो कैसे ऐसे कंप्लेन लेटर को हम करते हैं। शुरुआत में मैं, मैंने जैसा आपको बताया था कि भाई शुरुआत की तीन लाइन में हम भेजने वाले का पता लिखते हैं, यानी सेंडर्स एड्रेस, ठीक है। पहले सेंडर कौन है, प्रणय, लेकिन प्रणय का एड्रेस यहां पर नहीं दिया है तो मैंने अपना एड्रेस लिख दिया 69 ए खरका कॉलोनी, लाइन बाजार, जौनपुर, और ये है मेरा पिन कोड, ठीक है। फिर एक लाइन मैंने छोड़ा, डेट लिखा, फिर एक लाइन छोड़ा मैंने और यहां पर लिखा मैंने रिसीवर्स एड्रेस। क्या लिखा है मैंने, रिसीवर्स एड्रेस। अब देखो रिसीवर्स एड्रेस क्वेश्चन में दिया रहता है, कहां दिया है, किसको लिख रहे हैं, मैनेजर को लिख रहे हैं। कहां के मैनेजर को, बी टू डायबिटीज केयर के मैनेजर को, और ये कहां है, ये है न्यू दिल्ली में, तो न्यू दिल्ली में लिख दिया हमने और यहां का पिन कोड लिख दिया। तो भाई सेंडर्स एड्रेस, डेट और रिसीवर्स एड्रेस, ये तीनों चीजें आपको क्वेश्चन में मिल जाएंगी, वहीं से देख के आप कर सकते हो।
अब बात करते हैं सब्जेक्ट की। कई लोगों को समझ नहीं आता कि सब्जेक्ट क्या लिखूं, और कई लोग सब्जेक्ट बहुत लंबा लिख देते हैं, कम से कम दो तीन लाइन का यूज कर लेते हैं वो सब्जेक्ट लिखने में। ये बिल्कुल गलत तरीका है। सब्जेक्ट केवल चार से पांच वर्ड में होना चाहिए मेरे दोस्त। कितने वर्ड में? केवल चार से पांच शब्दों में आपका सब्जेक्ट पूरा हो जाना चाहिए। कैसे लिखोगे? आपका जो दो वर्ड है वो शुरुआत का सेम रहेगा कि कंप्लेनिंग अबाउट, किस चीज के लिए कंप्लेन कर रहे हो? देखो क्वेश्चन में दिया है about damaged glucometer received, about damaged या डिफेक्टेड ग्लूकोमीटर रिसीव्ड। तो यही हमारा सब्जेक्ट है, हमने आसानी से लिख दिया, ठीक है। अब सैल्यूटेशन लिखेंगे कि सर और मैम। सैल्यूटेशन लिखने के बाद आप देख रहे हो ये वाली जो लाइन है मैंने हूबहू अपने जो ट्रिक्स बताया था ना मैंने, ये देख रहे हो आप, ये जो मैंने ट्रिक्स बताया, बस इसी ट्रिक्स में इन गैप्स को फिल करके मैंने आगे वाले जो क्वेश्चन ये दिख रहा है ना इसको किया है। कैसे किया है देखो, I am कौन, मेरा नाम प्रेम पांडे, वैसे यहां पर प्रणय दिया है तो आप प्रणय लिखोगे, ठीक है, मैंने लिख दिया प्रेम पांडे। तो I am Pranay full stop, I have recently placed an order of, किस चीज का ऑर्डर मैंने मंगाया था, ग्लूकोमीटर का, from your offline store on dated this with order number this, ठीक है। तो बिल्कुल ये जो येलो वाला पार्ट दिख रहा है बस आपको यही चेंज करना है हर क्वेश्चन में। बाकी जितनी भी लाइन है आप देख रहे हो ये सभी लाइन हर पर्सनल कंप्लेन लेटर में सेम रहता है। हो सकता है यहां पर ग्लूकोमीटर डैमेज है, कभी-कभी आपको कोई और चीज डैमेज दे दी हो, हो सकता है बुक्स डैमेज हो गई हो, उसके लिए आपको कंप्लेन लेटर लिखना है। तो बस इस, इस, इस येलो वाली जगह पर आपको चेंज करते जाना है क्वेश्चन के हिसाब से, बाकी लाइन सेम रहेगी, ठीक है। अच्छा, अब देखो जो बीच वाली पैराग्राफ है इसमें भी मैंने बताया था कि एक शुरुआत की लाइन सेम रहेगी कि I regret to inform you that, मुझे बहुत दुख हो रहा है आपको ये बताते हुए। अब आपको एक्सप्लेन करना है, explain your issue, explain your issue. अब आपको जो ग्लूकोमीटर मिला है ये ग्लूकोमीटर कैसे खराब है, आपको क्या समस्या हो रही है इस ग्लूकोमीटर के साथ, वो आप लिखोगे यहां से लेके यहां तक चार लाइन में। देखो मैंने अपने मन से बना के लिखा है, देखो क्या लिखा है, मैंने लिखा है कि I regret to inform you that the glucometer which I have received is inaccurate and showing wrong data while measuring my while measuring my glucose level. कहा जा रहा है कि जो ग्लूकोमीटर मुझे रिसीव हुआ है वो गलत डेटा दिखा रहा है क्योंकि मैंने अपना ग्लूकोज लेवल चेक किया तो गलत बता रहा है। I have tried testing this glucometer on different persons but to my dismay it is showing wrong details every time I measure. कह रहा है कि मैंने केवल अपने आप पर नहीं अलग-अलग पर्सन्स पर भी ट्राई किया, लेकिन ये ग्लूकोमीटर किसी पर काम नहीं कर रहा। और आगे भी लिखा है कि जो प्रोडक्ट हमने रिसीव किया ना ये काफी पुराना लग रहा है, काफी घिसा हुआ लग रहा है और लग रहा है कि डिलीवर करने में मिस्टेक हो गई है, आपने नए की जगह पुराना ग्लूकोमीटर भेज दिया है। This is absolute carelessness either by dispatch department और बाय डिस्ट्रीब्यूटर। तो मेरे मन के चार लाइन मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं कि मुझे ग्लूकोमीटर के साथ क्या दिक्कत हो रही है। बस हमारा लेटर कंप्लेन हो गया, हमारा जो कंप्लेन लेटर है वो कंप्लीट हो गया। बस आखिरी का दो लाइन और लिखना रहता है, क्या कि you are therefore requested to, अब सोल्यूशन प्रोवाइड करो कि आपको, आप क्या चाहते हो कि कैसे इस समस्या का सोल्यूशन किया जाए। तो इसके लिए मैंने लिखा है कि you are therefore requested to replace the item as it is only been less than a week since I purchased it. I am attaching necessary documents with the return order of this glucometer. मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि भाई रिप्लेस कर दो, क्योंकि एक ही हफ्ता हुआ है इसको खरीदे हुए, और रिप्लेस करने के लिए मैं कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स और साथ-साथ में पुराना ग्लूकोमीटर भी भिजवा रहा हूं, ठीक है। और उसके बाद आखिरी line, an early and appropriate action will be highly appreciated, thank you, yours faithfully Prem Pandey. तो देखा, जो हमारा ये वाला ट्रिक था ना, अगर हमने इस ट्रिक को याद कर लिया तो किसी भी तरीके का क्वेश्चन आए, चाहे ये वाला क्वेश्चन आए या किसी भी तरीके का पर्सनल कंप्लेन लेटर हो, आप आसानी से कर ले जाओगे। अब चलते हैं फॉर्मेट नंबर टू, यानी पब्लिक कंप्लेन लेटर्स को कैसे लिखोगे। अब ये वो कंप्लेन लेटर्स होते हैं जिसमें समस्या आपकी पर्सनल नहीं होती बल्कि सबकी होती है, आपसे जुड़े हुए बहुत सारे लोगों की ये समस्या होती है। अब आगे मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले आपको वो ट्रिक दिखा देता हूं जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप सभी पब्लिक कंप्लेन लेटर्स को सॉल्व कर सकते हो। देखो, अब चूंकि कोई भी कंप्लेन लेटर हो वो हमारा फॉर्मल लेटर का ही एक टाइप है, फॉर्मल लेटर का ही एक टाइप है, तो फॉर्मल लेटर का ही हम फॉर्मेट अपनाएंगे। क्या लिखेंगे? सबसे पहले हम सेंडर्स एड्रेस लिखेंगे, यानी भेजने वाले का पता, सेंडर्स एड्रेस। अब ये कहां दिया रहता है? ये या तो क्वेश्चन में दिया गया होगा आपको, और अगर नहीं दिया क्वेश्चन में तो आप अपने एग्जाम हॉल का एड्रेस लिखोगे, ठीक है, अपने एग्जाम हॉल का एड्रेस लिखोगे। तो शुरुआत की तीन लाइन में सेंडर्स एड्रेस, फिर आपका आएगा डेट, फिर आपका आएगा रिसीवर्स एड्रेस, यानी इस लेटर को जो रिसीव करने वाला है उसका क्या एड्रेस है। अब ये वाला एड्रेस भी आपको क्वेश्चन में दिया गया रहता है, ठीक है। तो शुरुआत की तीन चीजें हमने कर ली, सेंडर्स एड्रेस, डेट और रिसीवर्स एड्रेस। अब आते हैं सब्जेक्ट पर। सब्जेक्ट हम बिल्कुल हूबहू ऐसे ही लिखेंगे, कंप्लेनिंग अबाउट। और अब किस चीज के लिए कंप्लेन कर रहे हो, क्या टॉपिक है आपके कंप्लेन का, वो यहां पर लिख दोगे। लेकिन याद रखना ज्यादा से ज्यादा पांच से छह वर्ड में ही होना चाहिए, इससे ज्यादा शब्दों में सब्जेक्ट नहीं होता है, ठीक है। चलो अब हम बॉडी ऑफ लेटर स्टार्ट करते हैं लिखना, सर मैम। और शुरुआत की लाइन क्या होगी, ये जो येलो वाली लाइन है ना, ये हर लेटर में कॉमन होगी, और ये जितने भी गैप्स दिए हैं ना, इन गैप्स में आपको अपने से फिल करना है, और बहुत आसान है जो फिल करना है। क्या देखो यहां पर लिखा है शुरुआत में कि through this letter of mine I would like to draw your attention towards. इस लेटर को लिखकर मैं आपका ध्यान खींचना चाहता हूं किस तरफ। अब देखो इंट्रोड्यूस योर इशू। अब आपका जो क्वेश्चन में इशू है, इस इशू को तीन लाइन में आप डिस्क्राइब कर सकते हो या दो लाइन में आप इंट्रोड्यूस कर सकते हो। देखो, शुरुआत में आप डिटेल में नहीं बताते हो कि आपको क्या समस्या आ रही है, आप बस शुरुआत में ये बताते हो कि आपकी समस्या है क्या, केवल इंट्रोड्यूस करते हो अपने समस्या की, ठीक है। और डिटेल में बताने के लिए हम अगले पैराग्राफ में अपनी समस्या को डिटेल में लिखते हैं। कैसे लिखते हैं हम? हम शुरुआत करते हैं अगला पैराग्राफ कि this is matter of great concern, ये बहुत ही चिंता का विषय है। क्यों? क्योंकि explain the problem you, your organisation या योर सोसाइटी इज फेसिंग। अब आपको एक्सप्लेन करना है कि आपकी सोसाइटी या आपको क्या दिक्कत हो रही है। समस्या आपने बता दिया कि भाई यही समस्या है, और इस समस्या से आपको एक्चुअली प्रॉब्लम क्या हो रही है, ये आप बीच वाले पैराग्राफ में नीचे दिए गए एक, दो, तीन और चार लाइन में लिख दोगे, ठीक है। और अब चलते हैं आखिरी की दो लाइन लेटर का। Therefore I request you to, अब आप अपना सोल्यूशन प्रोवाइड करोगे कि how you like to resolve the issue, आप कैसे चाहते हो कि आपकी ये समस्या का समाधान हो जाए। आपने कुछ ना कुछ तो सोल्यूशन ढूंढ रखा होगा ना, तो अब उस सोल्यूशन को यहां पर लिखो कि भाई यही यही चाहता हूं मैं, और उसके बाद वही हमारी सेम लाइन की an early and appropriate action will be highly appreciated, thank you, yours faithfully Prem Pandey. अब ये रहा हमारे सामने पब्लिक कंप्लेन लेटर। थोड़ा पढ़ते हैं और इसको करने की कोशिश करते हैं। You are Varun Varuna, a resident of Rajnagar colony. क्या कहा जा रहा है कि भाई तुम कौन हो, सेंडर्स एड्रेस दिया गया है, क्या दिया है, राजनगर कॉलोनी, राजकोट, गुजरात, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सेंडर्स एड्रेस। अच्छा, you have notice that some residents of your colony are repeatedly flaunting quarantine rules laid out during the outbreak of COVID nineteen pandemic. कहा गया है कि भाई तुम वरुण हो, तुम्हारी सोसाइटी में कुछ लोग ऐसे हैं जो कोविड नाइनटीन के दौरान जो रूल बनाए गए थे, क्वारंटाइन रूल या मास्क लगाने का रूल, इस रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। आपको कंप्लेन लेटर लिखना है अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में और उनका ध्यान खींचना है ये बताते हुए कि भाई सख्त नियम होने के बावजूद मेरी सोसाइटी में कुछ लोग हैं जो कोविड नाइनटीन के नियम पालन नहीं कर रहे हैं और इसकी वजह से बाकियों के हेल्थ पे इंपैक्ट पड़ रहा है, और आप उनसे ये भी रिक्वेस्ट करिए कि कड़ी से कड़ी सजा इन लोगों के खिलाफ लीजिए, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन और ये है आपका पब्लिक कंप्लेन लेटर। कैसा कंप्लेन लेटर है? पब्लिक कंप्लेन लेटर, जो कि आप इस नीचे दिए गए ट्रिक को देखकर आसानी से इन क्वेश्चंस को कर सकते हो। और होमवर्क तो नहीं दे रहा हूं, लेकिन टेस्ट करने के लिए जरूर दे रहा हूं मेरे दोस्त कि आप इस क्वेश्चन को एक बार सॉल्व करो और सॉल्व करके मेरी ये आईडी है, फॉलो करो या ना करो, लेकिन इस आईडी पे आप डीएम जरूर कर दो लेटर राइटिंग, ठीक है। ये जो क्वेश्चन मैंने दिया गया है ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, इस क्वेश्चन को पीछे बताए गए फॉर्मेट पर रखकर करने की कोशिश करो और अगर जब सॉल्व कर लो तो फोटो खींच के प्रेम पांडे 47 इंस्टाग्राम आईडी पर भेज दो और मैं आपको करेक्ट करके, करेक्शन करके वापस दे दूंगा। अगर आपकी कोई स्पेलिंग मिस्टेक है, ग्रामर मिस्टेक है, तो मैं चेक करके वहां पर दे दूंगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि बोर्ड एग्जाम में आप पेपर कैसे दोगे, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। So this is all about from my side. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। Bye bye, love you all, जय हिंद।